खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जन्तन्तर टीवी एड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट तो एक तरफ देश में कोरोना से जंग लड़ रहा है सरकार की तरफ से हर ममकिन कोशिश की जा रही है कि कोरोना के संक्रमर पर जल्द से जल्द लगाम लगाई जा सके इस मुश्किल भरी घड़ी में भारत में सरकार के लिए एक अच्छी कबर में सामने आई है मिली जानकारी से सामने आया है कि चीन में चल रही बहुर आश्ट्रिया कमपनियों को कोरोना के बाद चीन में काम करने में मुश्किल हो रही है ऐसे में ये कमपनिया भारत में अपने कारुबार को विक्सित करने पर विचार कर रही है ये रुपोर्ट देखे कोरणा संकट के बीच भारत के लिए बेहद अच्छी खबर भारत में मौके तलाश रही है विदेशी कमपनिया क्या चीन से छिंचाएगा मैनिफाक्चरिंग हब का तमगा क्या भारत बनेगा अगला मैनिफाक्चरिंग हब दुनिया भर के ज्यादतर देश कोरोना वारिस की जद में आ गए हैं लॉक्डाउन से अर्थ्वेवस्ता ध्वस्त होने के कगार पर है लेकिन इस बीच भारत के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है दरसल चीन में सक्रिये करीब एक हजार कमपनियां अब भारत में मौके तलाश रही है बिसनस टुडे की एक रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना वारिस की वज़ा से चीन में विदेशी कमपनियों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है ऐसे में करीब एक हजार विदेशी कमपनियां भारत में मौके तलाश रही है इन में से करीब तीन सो कमपनियां ऐसी हैं जो भारत में फैक्टरी लगाने के लिए पूरी तरह से मन बना चुकी है और साथ ही सरकार के अधिकारियों से इस पारे में बातचीत भी शिरू कर दी है बिस्निस टुडे से बातचीत में केंद्र सरकार के एक अधिकारी ने जुआनकारी दी कि मौजूदा समय में लगभग 1000 कंपनियां अलग अलग स्तरों पर बातचीत कर रही है इन कंपनियों में से 300 कंपनियों को चुना गया है केंद्र सरकार के अधिकारी के मताबिक कोरोना वायरिस के नियंद्रन में आने के बाद स्थिती भारत के लिए बहतर होगी और भारत वे गल्पिक मैनुफैक्ट्रिंग हब के रूप में उभर कर सामने आएगा चुनी गई 300 कंपनियों मोबाइल, एलेक्ट्रोनिक्स, मेडिकल डिवाइसस, टेक्स्टाइल्स और सिंथेटिक फाब्रिक्स के छेत्र में सक्रिये हैं और अब भारत में आना चाहती हैं अगर सरकार की तरफ से पॉजिटिव रिस्पॉंस मिला, तो ये चीन के लिए एक बड़ा जटका साबित होगा इसके साथी चीन के हातों से मैनुफैक्ट्रिंग हब का तमगा, चिन जाने का खत्रा भी मंडराने लगा है मोधी सरकार लगातार विदेशी निवेशकों को लुभाने में जुटी है इसके लिए सरकार की तरफ से कई बड़े ऐलान भी किये गए बीते साल कॉर्परिट टाक्स को घटा कर 25 तशमलक एक साथ फीसदी कर दिया गया था वहीं नई फैक्टरी लगाने वालों के लिए ये टाक्स घटा कर 17 फीसदी करने का फैस्टा सरकार की तरफ से लिया गया ये टाक्स दक्षन पूर्व एशिया में सब से कम है यही नहीं सरकार ने M.A.T. यानि कि Minimum Alternate Tax में भी रहत दी है कमपनियां अब 18.5 फीसदी की बचाए 15 फीसदी की दर से मैट चुकाती है जानकारी देदे कि मैट उन कमपनियों पर लगाया जाता है जो मुनाफ़ा तो कमाती है लेकिन रियायतों की वच्छर से इन पर टाक्स की देंदारी कम होती है ऐसे में अगर चीन से निकल कर ये एक हजार विदेशी कमपनिया भारत में सेट अप करती है तो भारत को इसका काफी फायदा होगा बिसनस डेस्क जनतांटर टीवी वहीं अमेर्के सोचल मीडिया कमपनी फेस्बुक अपने वस्तार पर तेजी से काम कर रही है और इसी के तहर फेस्बुक और रिलाइंस जीओ के बीच बड़ी दीर हुई है फेस्बुक ने ये मुकेश अमबानी की कमपनी रिलाइंस इंडस्ट्री लिमिटेड के डिजिटल ऑपरेशन रिलाइंस जीओ में 43,000 करोन रुपे से ज़ादा कार निवेश किया है दोनों कमपनियों के बीच करार से भारत को क्या फायदा होगा इस रुपोर्ट में आपको दिखाते हैं देश में लॉकडाउन है और ऐसे में दो दिगज कमपनियों की बीच हुई एक बड़ी डील की चर्चा जोरो पर है भारत की दिगज कमपनी रिलाइंस जियो और सोशल नेटवरकिंग साइट फेस्बुक के बीच करार हुआ है दील के तहट फेस्बुक ने रिलाइंस जियो में 43,000 करोड से ज्यादा के निवेश का फैसला किया है डील के बाद फेस्बुक की रिलाइंस जियो में करीब 10 पीसिदी हिस्सेदारी हो जाएगी और फेस्बुक रिलाइंस जियो का सबसे बड़ा शेयर होल्डर बन जाएगा फेस्बुक के इस निवेश के बाद जियो प्लाटफॉर्म की इंटरप्राइज वाल्यू चारदशमलक 6-2 लाग करोड हो गई है माइनॉरिटी इन्वेस्टमेंट के लिहाज से यह सबसे बड़ा विदेशी प्रत्यक्ष निवेश यानि की FDI है माना जा रहा है कि दोनों कमपनियों की साच जिधारी से बिस्निस तो बढ़ेगा ही साती रोजकार के कई अफसर भी पैदा होंगे डील को लेकर रिलाइंस का मानना है कि कमपनी के एक छोटे हिस्से पर किसी टेक कमपनी का यह सबसे बड़ा निवेश है भारत में टेकनोलोजी सेक्टर में ये FDI के तहट अब तक का सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट माना जा रहा है वहीं फेस्बुक का मानना है कि ये निवेश भारत के प्रती उसकी विश्वास को दर्शाता है जियो भारत में जो बड़े बदलाव लाया है उससे फेस्बुक उत्साहित है चार साल से भी कम समय में रिलैंस जियो ने 38 करोड से ज्यादा ग्रहकों को ऑनलाइन प्लाटफॉम पर एक साथ चुड़ा जानकारी देदें कि 2016 में शुरू हुए जियो ने दीरे दीरे टेलेकॉम इंडस्ट्री में अपनी ठाक जमाई टेलेकॉम और ब्राड बैंड से लेकर ई-कॉमर्स में इसने अपना विस्तार किया और 38 करोड ग्रहकों तक अपनी पहुँच बनाई वहीं भारत में फेस्बुक के 40 करोड यूजर्स हैं माना जा रहा है कि इस साल इंटरनेट यूजर्स की संख्या बढ़कर 85 करोड हो सकती है जिसका फायदा फेस्बुक और जियो को मिलेगा मार्क जकरबर्ग के मताबिक भारत एक बड़े डिजिटल परिवर्तन के दौर से गुजर रहा है इस बदलाव के लिए रिलाइंस जियो जैसे प्लाटफॉर्म ने करोडों भारती लोगों या छोटे व्यवसायों को डिजिटल मोड से जोड़ा है बरतमान दौर में भी ये काफी एहम है भारत में 6 करोड से स्यादा चोटे व्यवसाय हैं और लाखों लोग नौक्रियों के लिए डिजिटल प्लाटफॉर्म पर निरभर है मार्क जकरबग का ये भी मानना है कि कुरोणा और लोगडाउन के दौर में भरोसे मन डिजिटल उपकरणों की जरूरत है ताकि लोग बिना किसी डर के जुड़ सकें हालातों के मद्दे नजर फेस्बुक ने भारत में लोगों और व्यवसायों की मदद के लिए जियों के साथ अपनी साज़ेदारी करने का पैसला लिया है